प्रमुख बाजार सूचकांक आज सपाट बंद हुए। बाजार पर विश्लेषकों का नजरिया। वैश्विक प्रगति को देखते हुए बाजार सूचकांक ऊंचे स्तर पर खुला, लेकिन बिकवाली के दबाव के कारण तेजी से दिशा उलट गई। रुपया तिरासी दशमलव पाँच दो प्रति डॉलर के पिछले बंद स्तर के मुकाबले तिरासी दशमलव पाँच छह प्रति डॉलर पर बंद हुआ। टी सी एस का शुद्ध लाभ जून तिमाही में आठ दशमलव सात दो परसेंट बढ़ा, बिक्री पाँच दशमलव चार चार परसेंट बढ़ी। डेटा पैटर्न डी आर डी ओ ने कंपनी को सक्रिय एंटीना एरे सिमुलेटर के साथ रडार सिग्नल प्रोसेसर विकसित करने के लिए एक परियोजना से सम्मानित किया। अडानी विल्मर ने ओमकार केमिकल इंडस्ट्रीज में सड़सठ परसेंट हिस्सेदारी हासिल कर ली है। थर्मैक्स केमिकल सॉल्यूशंस ने फ्लोरिंग केमिकल व्यवसाय के लिए वेब्रो माचेस्टर के साथ ज्वाइंट वेंचर बनाया है। सेरा सैनिटरीवेयर को क्रिसिल से क्रेडिट रेटिंग में पुनः पुष्टि प्राप्त हुई है। तनेजा एरोस्पेस एंड एविएशन को पाँच दशमलव आठ शून्य करोड़ रुपए का ऑर्डर मिला है। अहलूवालिया कॉन्ट्रैक्ट्स इंडिया को वाराणसी में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के लिए आठ सौ तिरानवे दशमलव चार आठ करोड़ रुपए का ऑर्डर मिला है। कल्पतरु प्रोजेक्ट्स इंटरनेशनल को क्रेडिट रेटिंग में पुष्टि मिली है। इंडेजीन ने माइक्रोसॉफ्ट के साथ रणनीतिक सहयोग स्थापित किया है। बोंडाडा इंजीनियरिंग यूनिट को तीन सौ सोलह दशमलव आठ दो करोड़ रुपए के वर्क ऑर्डर प्राप्त हुए। सांघवी मूवर्स इकरा ने इकरा ए प्लस में लॉन्ग टर्म रेटिंग और इकरा ए वन में शॉर्ट टर्म रेटिंग की पुष्टि की है। गोल्डियम इंटरनेशनल को साठ करोड़ रुपए के एक्सपोर्ट ऑर्डर मिले हैं। आर वी एन एल को मध्य रेलवे से एक सौ अड़तीस करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट मिले। H P L electric and power को दो हज़ार एक सौ दशमलव सात एक करोड़ रुपए का ऑर्डर मिला है। विंडसर मशीन्स ने assistant general manager Hiren Rajput के इस्तीफे की घोषणा की। जी टी पी एल हैथवे का शुद्ध लाभ जून तिमाही में साठ दशमलव दो दो परसेंट घटा, बिक्री आठ दशमलव नौ शून्य परसेंट बढ़ी। उग्रो कैपिटल ने कुल मिलाकर पचहत्तर करोड़ रुपए के एन सी डी आवंटित किए हैं। यूको बैंक ने ओवरनाइट एम सी एल आर को पाँच बी पी एस बढ़ाकर आठ दशमलव एक पाँच परसेंट कर दिया है। ब्रिगेड ग्रुप ने के I A D B aerospace park में स्थित आवासीय परियोजना cobalt at Brigade E I Dorado launch की है। वेदांता ने कुल मिलाकर एक हजार करोड़ रुपए के एन सी डी आवंटित किए हैं। टी सी एस ने दस रुपए प्रति इक्विटी शेयर के इंटरिम डिविडेंड की सिफारिश की है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe. Ten shares.